नमस्कार दोस्तों आप सभी का अगिता कुकिंग वर्ड में स्वागते आजम बनाने वाल है बीना आलू का कटलेट हाँ दोसों आप ये कटलेट एक अपते तक स्टोर करके भी रख सकते हूँ जब दिल की चाहा खाने का जट से बना सकते हूँ समय कम लगता है और खाने में बहुत ही स्वाधिष्ट लगता है बहुत ही नए तरीके से मैंने आपको ये रेसिपी बताईए दोसों मैं उम्मीद करूगी ये तरीक आपको बहुत ही पसंद आएगा रिजल्टों देख रहे हो बाहर से कितने करार है और अंदर से हलके से सौट है इसके लिए आपको क्य अब उसी मेजर्मिंट से हमने एक कप बेसन का आटा लेना है हाँ दोसे बेसन का आटा थोड़ा मोटा वाला लेना है पाउडर वाला नहीं लेना है इस बात का अपने ध्यान देना है तो दोनों हमें सेमी प्रमाचे एक कप सुजी और एक कप बेसन का आटा अब यहाँ पे जाएगा चट पटा स्वाद आने के लिए आदा चमच पे डालेगे चाट मसाला, अब यहाँ पे डालेगे आदी चमच काली मिर्श पाउडर, अब जाएगा हलका सा धनिया, अब जाएगा स्वाद दूसर नमग, अब जीस नाप से हमने सूजी का आटा लिया था, उसी नाप हाँ दोसो आप यह नाश्टेक बार बनाऊगे, आप एक हफ्ते तक इससे स्टोर करें, कि रख सकते हो, कभी भे आपके घर में कोई मेहमान आया या बच्चों को भूख लगी जली तो आप इजीली इसके बना के खिला सकते हो, खाली एक बार बनाना है और हफ्ते बार कभी भी खा सकते हो, अब इससे चला लेना एक मिंड के लिए, अब यहाँ पर हमने अच्छी तरसे घोल बना लिया है, इस तरीके से घोल चीज़ादा पतला भी ने और ज्यादा गाडा भी ने, अधर मीडम जैसे चेक घोल, पॉरफेक्ट, अब यहाँ पर एक पैन लेना है, हा अब यहाँ पर डाल गया आदा चमत जीरा, जीरे के साथ डालेगे दो हरी मीज बारी कटी हुई, और यहाँ पर डालेगे आदा इंच अद्रका तुकड़ा, इससे भी हमने कट कर लिया है, थोड़ा मोटा ही कट करना अद्रक, अब इससे भी एक मिंड के लिए चला लेना ह अब यहाँ पर एक मिंड के लिए हमने चला लिया है, अब इस टेज़ पर हमें गयस की फ्लेम थोड़ी दिमी रख लेनी है, अब जो गोल हमने बनाया था, इससे एक बार इससे चला लेना है, वो जिसमें डाल देना है, इस तरीके से, अब इससे दिमी आद पर इससे कुक क करते हैं, जब तक की कुक करना है, जब तक की इसका दो ने बन जाए, दो बन जाएगा, तभी हमें गैस बन करना है, और इसमें गुठली थोड़ी भी होगी नहीं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर हमने सुजी डाली है, और मोटा वाला बेसन का आटा डाला है, तो इससे अच अभी इस्टेज पर हमें गैस बन करते हैं, तो इसे एक बाल में निकाल लेते हैं, हाँ दोस्तों यह बहुत ही बढ़िया, इसी रेसिपे यहनी नाश्टा, जट से पट बनाए जाते हैं, एक बार बनाना है, और हबते तक आप कभी भी इसे खा सकते हो, अभी एक बाल में निकाल लेना है, अभी इसे थोड़ा थंडा कर लेना है, गरम गरम आप इसे मतलब बनाओगे, कटले और स्टोर करोगे, तो एक दो दिन में ही खराब हो जागा, इसलिए मैं अच्छी तसे थंडा कर लेना है, अभी यहापे इसे इमने पांच में पंखे के निचे सुखा अभी हमें थोड़ा ओईल ले लेती हो हाथों में, डो चिपके ना, और हाथों को में थोड़ा चिकना कर लेना है, इस तरीके से, अभी हापे छोटे-छोटे साइट के हम कटले बना लेगे, आपको कौन सा सेब चाहिए आपके सब से कर सकते हो, यहापे हम लोग रोलर से ब बताना है, एकदम पर्फेक्ट इस तरीके से करना है, थोड़ा हलका सा लंबा रोल कर लेना है, तो सारे रोलर में इसे बना लेते हैं, सेम टू सेम, अभी हापे सारे कटलेट बनकर तयार हो चुके, अभी मैं आपको एक बात बताना चाहोगे, अभी इसे स्टोर करना है और जब यह आपको खाना हो, तो आदे गंटे पहले निकाल लेना है, तब इसे फ्राइ करना है, एकदम इजी से ये एक हप्ते तक अच्छी तसे रहता है, अभी मैं आपको फ्राइ करके बता देते हूँ केसे करना है, अभी यहाँ पर ओईल गरम में ने कर लिया है, हाँ एकदम गरम तेल चाहिए, थंडा तेल नहीं चाहिए, रेसिपी आपको यह कैसी लगी तो हमें बताना है, इसे तुरन टच करना दे, थोड़ी टाइम के बाद हम इसे टच करेगे, अभी इसे हम टच करेगे, पुलट पुलट करते जाना है, और जब तक कि फ्राइ करना है, जब तक यह गुल्डन ना हो जाए, और इसे बीच-बीच में से चलाते भी जाना है, अभी आपे हमें पांच मिनिटी लगे दोस्तों, एक जैसा कलर आ चुका है, गुल्डन, मैं आपको लेके बता देती हूँ, एकदम बढ़िया सा, जैसे मैंने ओल में से निकाला, तुर बीना आलू का कटलेट, रिजल्ट आपके सामने, आप यकिन ना मानो, तो वीडियो तो आपने पूरा ही हमारा देखा है, मैं आपको एक लेके बता देती हूँ, ओईल थोड़ा भी नहीं है, देख सकते हो, अब आज भी देख लेना बहार से कितना करा रहा है, है ना, अब पर नहीं होगे तो लाइक करें, शेर करें और सस्प्रेब करना ना भूलें